Hey guys, welcome back. आज के इस tutorial में हम स्ट्रिंग हैंडलिंग से रिलेटेड कुछ और प्री डिफाइंड फंक्शंस को डिस्कस करने वाले हैं और आज हम जिन फंक्शंस की बात करेंगे वो है strcmp and stricmp। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम दो strings डिक्लेयर करते हैं। Let's say s1 with the size 30 and same let's say char s2 30। अब हम इन दोनों strings के लिए यूजर से इनपुट लेते हैं। पहले हम एक मैसेज देंगे, let's say enter string s1 and then, uh, fgets function का यूज करके हम ये इनपुट ले लेंगे। तो हमने लिया s1 29 and standard input. Same यही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे s2 के लिए। तो हम यूजर को एक मैसेज देंगे एंटर string s2 and जो इनपुट होगा वो हम s2 में स्टोर कर देंगे। नाउ सपोज ये जो दो स्ट्रिंग हमें यूजर ने दी है, हमें इन दोनों स्ट्रिंग को कंपेयर करना है। अगर ये दोनों यूजर एंटर्ड स्ट्रिंग सेम है तो हमें यूजर को एक मैसेज देना है कि बोथ strings आर इक्वल, और अगर ये दोनों स्ट्रिंग डिफरेंट हैं तो हमें मैसेज देना है कि बोथ strings आर डिफरेंट। इसके लिए यहां पर आपको जो दोनों strings हैं s1 एंड s2, इन दोनों को कंपेयर करना पड़ेगा और string comparison equal equal to operator से पॉसिबल नहीं है। दैट्स वाई यहां पर आपको strcmp function का यूज करना होगा। तो हम इसे कैसे करेंगे? strcmp function दो strings को एज एन आर्ग्यूमेंट लेता है और ये फंक्शन आपको जीरो रिटर्न करता है अगर आपकी दोनों स्ट्रिंग इक्वल हैं तो। तो लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ एक वेरिएबल बनाते हैं, let's say int n, and then हम एक फंक्शन कॉल करते हैं that is n is equal to strcmp, और इस फंक्शन में हम हमारी जो दोनों strings हैं जिन्हें हमें कंपेयर करना है इन दोनों को पास कर देते हैं s1 s2। अब अगर ये दोनों स्ट्रिंग जो यूजर एंटर कर रहा है s1 एंड s2, अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ये strcmp function आपको जीरो रिटर्न करेगा, मतलब n की वैल्यू होगी जीरो। तो यहां पर हम इस बेसिस पे कंपैरिजन परफॉर्म करेंगे कि if n is equal equal to zero, अगर n की वैल्यू जीरो है तो हमें एक मैसेज प्रिंट करना है, let's say printf strings are equal, and अगर लेट्स सपोज ऐसा नहीं है तो हम एक मैसेज देंगे else strings are different and that's it. ये हमारा प्रोग्राम है। जब ये रन करेगा तो सबसे पहले ये यूजर से इनपुट लेगा, दो स्ट्रिंग का इनपुट लेगा एंड then हम strcmp function की हेल्प से इन दोनों स्ट्रिंग्स को कंपेयर करेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम रिजल्ट शो करेंगे। जैसे हम रन करते हैं, सबसे पहले ये आपसे पूछ रहा है enter string one. Let's say हम यहाँ पे एक स्ट्रिंग एंटर करते हैं हैप्पी एंड सेकेंड स्ट्रिंग भी हम एंटर करते हैं हैप्पी। तो ये हमें बता रहा है strings are equal because दोनों जो हमने स्ट्रिंग दी है ये इक्वल है। ओके, अब अगर हम इसे एक बार फिर से रन करते हैं और let's say यहाँ हम स्ट्रिंग एंटर करते हैं एप्पल एंड सेकंड स्ट्रिंग देते हैं बॉल, तो ये हमें बताएगा strings are different. तो इस वे में हम strcmp function को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर हम इस प्रोग्राम को या बेसिकली ये जो strcmp function हम यूज कर रहे हैं इसके यूजेस को और भी इंप्रोवाइज कर सकते हैं। यहाँ पर हमें इस n variable की जरूरत नहीं है, हम अगर चाहें तो हम डायरेक्टली इस strcmp function को इफ के अंदर यूज कर सकते हैं। हम यहाँ लिख सकते हैं strcmp s1, s2। ये जो फंक्शन है ये हमें जीरो सिर्फ एक कंडीशन में रिटर्न करेगा जब दोनों स्ट्रिंग इक्वल होंगी। तो इसी पूरे इसकी जो रिटर्न वैल्यू है बेसिकली फंक्शन की, हम इसे इक्वलेट कर सकते हैं या कंपेयर कर सकते हैं जीरो से। तो यहाँ पर हम जो भी इस फंक्शन की रिटर्न वैल्यू है उसे डायरेक्टली यहाँ कंपेयर कर रहे हैं जीरो से। इसके अलावा अगर हम चाहें तो इसे आप लॉजिकल नॉट का यूज करके भी नेगेट कर सकते हैं, because जो जीरो है वो फॉल्स को डिनोट करता है, फॉल्स को इंडिकेट करता है। अगर हम उसके आगे लॉजिकल नॉट लगा देंगे तो ये जीरो को वन में कन्वर्ट करेगा, जो इफ की कंडीशन को ट्रू प्रूफ करेगा। तो हम अगर ऐसा लिखते हैं या फिर इस तरीके का स्टेटमेंट लिखते हैं, ये दोनों ही इक्वल हैं, या जो पहले हमने वे यूज किया था एन वेरिएबल को यूज करके, ये भी बिल्कुल सेम है। आपके प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन में, इसके आउटपुट में इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। तो यहाँ पर इस वे में हम strcmp function को यूज कर सकते हैं। एक बात यहाँ पर इस फंक्शन से रिलेटेड ये ध्यान में रखना है कि जो strcmp function है, that is string compare function जो है, ये case sensitive comparison परफॉर्म करता है। That means यहाँ पर जो केसिंग है, अपर केस लेटर है या लोअर केस लेटर है, कैरेक्टर है, इसका बहुत फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर जो कंपैरिजन होता है वो case sensitive comparison होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर इस प्रोग्राम को हम एक बार फिर रन करें, यहाँ पर हमसे एक स्ट्रिंग एंटर करने के लिए बोलेगी, हमने एंटर किया हैप्पी और दूसरी स्ट्रिंग हमने एंटर करी हैप्पी। अब आप देख सकते हैं कि इस प्रोग्राम का आउटपुट है strings are different. This is so because आपने जो दोनों स्ट्रिंग एंटर करी हैं हैप्पी हैप्पी, बट जो यहाँ पर आप एच जो पहला कैरेक्टर है बेसिकली यहाँ पे केस डिफरेंट है। यहाँ पर अपर केस आपने यूज किया है फर्स्ट स्ट्रिंग में और दूसरी स्ट्रिंग में आपने लोअर केस एच यूज किया है, तो ये strings case sensitive comparison में फेल होंगी। क्यों? क्योंकि upper case and lower case characters different होते हैं। बेसिकली जो strcmp function है, ये हमने जैसा प्रीवियस tutorial में भी हमने डिस्कस किया था कि ये बेसिकली आस्की कोड कंपैरिजन पे बेस्ड होता है। आस्की एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के आस्की कोड में से वो दूसरे आस, कैरेक्टर के आस्की कोड को सब्ट्रैक्ट करता है। रिजल्ट अगर जीरो है तो ये प्रोसेस आगे बढ़ती है। इसी वे में ये काम करता है। तो यहाँ पर अगर आपके केसेस डिफरेंट होंगे स्ट्रिंग के, तो ये आपको क्या रिप्रेजेंट करके देगा कि दोनों स्ट्रिंग आपकी इक्वल नहीं है। बट अगर हमारी नीड ये है कि हमें strings को कंपेयर तो करना है, बट वहां पे case sensitivity किसी काम की नहीं है। That means upper case letter हो, अपर केस कैरेक्टर हो या लोअर केस कैरेक्टर हो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें कंपेयर करना है strings को केस इनसेंसिटिव वे में। तो इसके लिए हम stricmp function का यूज कर सकते हैं। अगर यहां पर हम इस पर्टिकुलर प्लेस पे strcmp की जगह stricmp function का यूज करेंगे, तो इस केस में अगर हम जो strings देंगे उनमें केसेस का अगर डिफरेंस होगा तो भी आपका ये जो कंपैरिजन है ये आपको इक्वल प्रूफ करके देगा। दिस इज सो बिकॉज यहाँ पर जो अभी हमने strings पास की हैं, स्ट्रिंग इनपुट दी है, इनके केसेस डिफरेंट हैं, बट ये दोनों सेम स्ट्रिंग ही है। दैट्स वाई यहाँ पर stricmp function आपको इक्वल प्रूफ करके देगा। तो बेसिकली जब आपको case sensitive comparison की जरूरत होगी तब हम strcmp function use कर सकते हैं, और जब हमें case insensitive comparison की नीड होगी तब हम stricmp function use कर सकते हैं। इस टाइप के कंपैरिजन्स को, whether it is a case sensitive comparison और केस इनसेंसिटिव कंपैरिजन, हम अपनी डेली लाइफ में बहुत सारे इसके एग्जांपल्स देखते हैं। मोस्ट कॉमन एग्जांपल है आपका जीमेल अकाउंट लॉगिन का। जब आप अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन करते हैं तो जो वहां यूजर नेम होता है वो आपका केस इनसेंसिटिव होता है। दैट मीन्स अगर आप अपनी जीमेल आईडी पूरी अपर केस में भी लिख देंगे या पूरी लोअर केस में भी लिख देंगे या मिक्स्ड केसेस में भी, कैमल केसेस में भी लिख देंगे तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो उस चीज को एक्सेप्ट कर लेता है, उसको आइडेंटिफाई कर लेता है। लेकिन जो आपका पासवर्ड होता है वो केस सेंसिटिव चेक होता है, वो केस सेंसिटिव होता है। दैट मीन्स अगर आपने अपने पासवर्ड में जो अपर केस लेटर रखा हुआ है आपको वही अपर केस कैरेक्टर वहां एंटर करना होगा। जो आपने अपने पासवर्ड में लोअर केस में कैरेक्टर्स एंटर किए हैं आपको वो लोअर केस में ही एंटर करने होंगे। तो यहाँ पर जो आपका यूजर नेम होता है वो आपका केस इनसेंसिटिव वे में कंपेयर होता है, चेक किया जाता है, और जो आपका पासवर्ड है वो बेसिकली केस सेंसिटिव वे में कंपेयर या चेक किया जाता है। तो इसी कंटेक्स्ट में अगर हम देखें कि अगर आप एक ऐसा प्रोग्राम बना रहे हैं जहां आपको यूजर नेम लेना है और उसमें आपको केस इनसेंसिटिव कंपैरिजन की जरूरत है तो हम S T R I C M P function का यूज कर सकते हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर हमें पासवर्ड एक्सेप्ट करना है तब उस केस में हम S T R C M P function का यूज करेंगे। तो इन वे में हम अपनी नीड के अकॉर्डिंग ये डिसाइड कर सकते हैं कि हमें किस टाइप का कंपैरिजन नीडी है और उसके अकॉर्डिंग हम इन दोनों फंक्शंस में से कोई भी फंक्शन यूज कर सकते हैं। Okay, so that's it for this tutorial guys. I hope आपको इन दोनों फंक्शंस की वर्किंग समझ आई होगी, इनको हम कैसे यूज कर सकते हैं, किन सिचुएशंस में हमें इन्हें यूज करना है, ये आपको समझ आया होगा। आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में हम और भी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, एज वेल एज उन्हें इंप्लीमेंट करके देखेंगे, उन पे काम करके देखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय गाइस।